लो भाई, जो खबर आ रही है वो इतनी बड़ी है कि आपको बतानी तो बनती ही है। दरअसल आप सबको पता अब तक चल ही चुका होगा कि ANURAG DOBHAL घर से बेघर हो चुके हैं, उनको एलिमिनेट कर दिया गया है। और जिस तरीके से उनका एलिमिनेशन हुआ, उस एलिमिनेशन को बहुत सारे लोगों का कहना है कि भाई ये अनफेयर था, ये जो एविक्शन है ये नहीं होना चाहिए था, क्योंकि वोटों की बेसिस पे अगर निकालने जाते अनुराग को तो मेकर्स नहीं निकाल पाते। और ऐसे में मेकर्स को एक चाल चलनी थी और उन्होंने चाल चली और अनुराग को बाहर कर दिया। अब घर से बाहर आने के बाद अनुराग ने अपने लिए स्टैंड लिया है और मेकर्स से अनुराग की बहुत तगड़ी वाली लड़ाई हो चुकी है। और किस बात पे हुई है? तो अनुराग की जो लड़ाई हुई है वो इस बात पे हुई है कि अनुराग ने साफ-साफ इंटरव्यू देने से मना कर दिया है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा लिखा जाता है, कॉन्ट्रैक्ट जब साइन होता है तो ये बातें सामने आती हैं कि आपको इंटरव्यू देने होंगे जब आपका एविक्शन होगा, आपको जो भी बोलना है आप इंटरव्यू में बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ANURAG DOBHAL का सीधा कहना है कि भाई मैं इंटरव्यू नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि जो तुमने मेरा एविक्शन किया है ये तुम कर ही नहीं सकते थे अगर तुम वोटिंग पे जाते तो। तो भाई कुछ भी कहो, बंदे में दम तो है, क्योंकि वो बोलता है। लेकिन मुझे लगता है इंटरव्यू देना चाहिए और इंटरव्यू देगा तो बहुत सारी बातें और सामने आएँगी। चलिए बाकी आप लिखिएगा आपको क्या है लगता है जो मेकर्स से पंगा लिया है ANURAG DOBHAL ने, इसके बाद क्या कुछ होने वाला है। वैसे मसाला खूब मिलने वाला है क्योंकि अनुराग चुप तो नहीं ही रहेगा। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाकी आप अपनी राय कमेंट में लिखना।